हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम 2023 में जो प्रमुख सम्मेलन या बैठक या कॉन्फ्रेंस हुई हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। इसमें पहला है पहला अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन। पहला अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन जल शक्ति मंत्रालय ने जल पर राज्य मंत्रियों के पहले अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन का आयोजन किया, जिसका विषय water vision at the rate of 2047 है। इसका आयोजन 5 से 6 जनवरी 2023 को भोपाल, मध्य प्रदेश में किया गया। और प्रमुख इसका उद्देश्य जो है राज्यों के विभिन्न जनहित, इसमें जनहित से इंडिया 2000 India at the rate of 2047 और 5P के लिए विचार प्राप्त करना है। हितधारकों, ये लोग इसमें होगा जन विभिन्न हितधारकों का है, हितधारकों होगा यहाँ पे, हितधारकों, विभिन्न हितधारकों से India at the rate of 2047 का विचार प्राप्त करना है। 5P पर इस पर चर्चा की गई। 5P जो है उसमें है political will, public financing, public participation and persuasion for sustainability, ये 5P है। सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस ये अठारह आठ से दस जनवरी 2023 को इंदौर, मध्य प्रदेश में मनाया गया है। जैसा कि हम जानते हैं कि 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। उद्घाटन नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया और समापन द्रौपदी मुर्मू द्वारा इसका किया। गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली मुख्य अतिथि थे इसके। और प्रवासी भारतीय 9 जनवरी 2003 से हर वर्ष मनाया जाता है। 9 जनवरी को और 9 जनवरी 1915 में जो महात्मा गांधी थे दक्षिण अफ्रीका से अपनी पढ़ाई करके भारत वापस आए थे। इसी उपलक्ष्य में 9 जनवरी को ये मनाया जाता है। विश्व आर्थिक मंच की तिरपनवीं बैठक 16 जनवरी से 20 जनवरी 2023 स्विट्जरलैंड के दावोस में। विषय खंडित विश्व में सहयोग। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक, एक गैर लाभकारी संस्था है और जिसकी स्थापना 1971 में जिनेवा में हुई थी। शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन वर्ष 2022 में उज्बेकिस्तान के समरकंद में भारत को शंघाई सहयोग संगठन की अध्यक्षता सौंपी गई। भारत पहली बार शंघाई सहयोग संगठन जो एस सी ओ है उसकी अध्यक्षता कर रहा है, जो सितंबर 2023 तक चलेगी। शंघाई सहयोग संगठन अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2 मार्च से 5 मार्च 2023 तक असम के गुवाहाटी में। उसके बाद शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों, एस सी ओ के विदेश मंत्रियों की बैठक 4 से 5 मई चार से पाँच मई 2023 गोवा में। शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप फोरम की बैठक नई दिल्ली में। संयुक्त राष्ट्र महासभा का सतहत्तरवां अधिवेशन उनतीस से इकतीस जनवरी 2023 अध्यक्ष साबा कोरेसी ने भारत का दौरा किया और अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष, जो सतहत्तरवां सत्र था, अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष जो हैं डेनिस फ्रांसिस हैं, जो त्रिनिदाद और टोबैगो के राजदूत हैं। अंतर्राष्ट्रीय शिल्प शिखर सम्मेलन जाजपुर ये उड़ीसा में हुआ। बारहवां food and agriculture organisation F A O का जो सम्मेलन भारत इसका उपाध्यक्ष है, रोम इटली में आयोजित हुआ, ये सोलह से सत्रह जनवरी 2023। भारतीय चावल कांग्रेस ये ग्यारह फरवरी 2023 को राष्ट्रीय चावल अनुसंधान जो central rice research institute C R R I है कटक उड़ीसा में, वहाँ पे हुआ। उद्घाटन इसका राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया। विश्व हिंदी सम्मेलन पंद्रह से सत्रह फरवरी 2023 फिजी के नाडी में, फिजी के नाडी में हुआ और ये बारहवां विश्व सम्मेलन था, बारहवां, बारहवां, बारहवां हिंदी विश्व सम्मेलन था। कहाँ हुआ? फिजी के नाडी में। आसियान भारत युवा शिखर सम्मेलन ये बारह फरवरी 2023 को हैदराबाद में इसका उद्घाटन हुआ। ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में 10 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया और इसमें बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टर्स ने प्रतिभाग किया और इन्वेस्ट के लिए समझौते किए। रिवर सिटी अलायंस धारा की बैठक ये तेरह से चौदह फरवरी 2023 को पुणे महाराष्ट्र में हुई। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 ये तेरह से पंद्रह फरवरी दुबई में हुई। संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग का बासठवां सत्र ये पंद्रह फरवरी 2023 को भारत इसका अध्यक्ष है, रुचिरा कंबोज ने इसकी अध्यक्षता की। अगला रिस्पॉन्सिबल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2023 पंद्रह से सोलह फरवरी 2023 को नीदरलैंड व दक्षिण कोरिया सरकार द्वारा आयोजित। आठवां रायसीना डायलॉग दो मार्च, दो मार्च से नई दिल्ली में शुरू, चार मार्च 2023 तक। इटली के प्रधानमंत्री जीर्जियो, जियोर्जिया मेलोनी मुख्य अतिथि थे इसके। आठवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस, आठवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे और रेलवे सुरक्षा बल इक्कीस से तेईस फरवरी तक जयपुर में अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन। भारत मध्य एशिया संयुक्त कार्य समूह की बैठक कहाँ हुई? पहली बैठक हुई है ये नई दिल्ली में। One world TV summit, one world TV summit ये वाराणसी में आयोजित की गई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पचासीवां अधिवेशन उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी ए ओ ह्यूम द्वारा, तो इसका पचासीवां अधिवेशन कहाँ हुआ? छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में। अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन ये तीन मार्च 2023 को भोपाल में सांची बौद्ध भारतीय अध्ययन विश्वविद्यालय के सहयोग से इंडिया फाउंडेशन द्वारा आयोजित सातवां सम्मेलन था। उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा। पांचवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन ये कुआलालंपुर मलेशिया में हुआ है।
संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 ये 22 से 24 मार्च 2023 को न्यूयॉर्क अमेरिका में हुआ। मानव वन्यजीव संघर्ष का पहला वैश्विक सम्मेलन 30 मार्च से 1 अप्रैल 2023 ब्रिटेन के ऑक्सफोर्ड में आयोजित 70 देश के हजारों कार्यकर्ताओं ने प्रतिभाग किया। इसके बाद वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 से 20 से 21 अप्रैल 2023 को नई दिल्ली में पहली बार आयोजित किया गया। सीडीआरआई का पांचवा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे सीडीआरआई की फुल फॉर्म के लिए गठबंधन सीडीआरआई पर पांचवें अंतर्राष्ट्रीय पांचवें पांचवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 को प्रधानमंत्री ने संबोधित किया। इस वर्ष की थीम थी delivering resilient and inclusive infrastructure. अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के बाद ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी वैश्विक पहल है जिसका सचिवालय नई दिल्ली में। कौन है? सीडीआरआई। उनचासीवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ ये? जापान के हिरोशिमा शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा यहाँ प्रतिभाग किया गया। जलवायु परिवर्तन पर पीटर्सबर्ग संवाद 2 से 3 मई 2023 को बर्लिन में आयोजित। इसकी मेजबानी जर्मनी और संयुक्त अरब अमीरात द्वारा की गई। इस वर्ष का इसका चौदहवां संस्करण था ये। छठा हिंद महासागर सम्मेलन ये कहाँ हुआ? बारह मई बारह मई को कहाँ हुआ? 2023 को बांग्लादेश के ढाका में प्रारंभ हुआ। इसका उद्घाटन बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना द्वारा किया गया। अट्ठाईसवां बयालीसवां शिखर आसियान शिखर सम्मेलन जो है ये 9 से 11 मई 2023 तक इंडोनेशिया की अध्यक्षता में लाबुआन बाजो में आयोजित किया गया। पहला खनन स्टार्टअप शिखर सम्मेलन ये 29 मई 2023 कोयला और खान मंत्री प्रहलाद जोशी द्वारा आईआईटी मुंबई में उद्घाटन हुआ। अट्ठावनवां बान बान जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 ये 5 से 15 जून 2023 को जर्मनी के वान में आयोजित किया गया, बान में। अगला है तीसरी रोजगार कार्यदल की बैठक 31 मई से 2 जून 2023 तक भारत की T twenty presidency G twenty sorry ये जी ट्वेंटी होगा, जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत जिनेवा स्विट्जरलैंड में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन मुख्यालय में तीसरी एम्प्लॉयमेंट वर्किंग ग्रुप की बैठक आयोजित की गई। इकतीस है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की अंतर सरकारी वार्ता उनतीस मई से 2 जून 2023 को पेरिस के फ्रांस में आयोजित। ये दूसरा सत्र था इसका। पहला सत्र 2022 में उरुग्वे में संपन्न हुआ था। बत्तीस है और लास्ट है क्वाड शिखर सम्मेलन जिसमें चार देश शामिल हैं, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, भारत और जापान। 20 मई 2023 को हिरोशिमा जापान में आयोजित हुआ। यह सम्मेलन 24 मई 2023 को 24 मई 2023 को सिडनी ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होने वाला था, किंतु अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने क्या किया, वाशिंगटन में रेड सीमा वार्ता के कारण ऑस्ट्रेलिया को अपनी यात्रा स्थगित कर दी थी। वहीं वर्ष 2024 का शिखर सम्मेलन भारत में आयोजित होगा क्वाड का।